हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो मैं चैनल आज मैं ऐसे कोर्स के बारे में बात करने जा रहे हूँ जिसका मेंन फोकस होता है फैमिली, कमूनिटी और लोगों का हेल्प करना वो कोर्स है जी एनेम इस वीडियो में आपको जी एनेम के हर वो जानकारी मिल जाएगी जैसे जी एनेम क्या होता है जी एनेम कोर्स को करने के लिए क्या-क्या योगिता होनी चाहिए ये कोर्स करने में कितने समय लगते हैं टॉप कॉलिजेज कौन से हैं जो जी एनेम कोर्स को करवाते हैं एडमिशन कैसे होता है फी कितनी होती है शातिसाथ कोर्स को करने के बाद जोब प्रोफाइल्स क्या होगा इसकी सैलरी कितनी होगी यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किये पूरा देखे सबसे पहले G&M क्या होते है GNM का मतलब होता है General Nursing and Midwifery ये पारा Medical में तीन साल का Nursing Diploma है इस कोर्स का Mean Aim होता है ज्यादा मात्रा में नर्सेस को तयार करना ताकि वो Medical Field में सही सही काम कर शके इस कोर्स में नर्सेस को ऐसे प्रिपेर क्या जाता है जिसे की व्यक्तियों की, Hospitals की, Community की, देश की जरुरत बन सके ये प्रोफेशन ना कि बीमार लोगों की मदद करने में काम आता है बलकि ये जीविका का एक अच्छा शादन भी बनता है अब हम बात करेंगे इस कोर्स को करने के लिए क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए तो GNM कोर्स को करने के लिए सबसे पहले 12th exam Physics, Chemistry और Biology PCB से होनी चाहिए और 37th 12th का मार्क 40-50% होनी चाहिए ये कोर्स साइंस के स्टुडेंट्स तो करी सकते थे शादी साथ अब Arts और Commerce वाले स्टुडेंट्स भी इस कोर्स को करश रखते हैं ये कोर्स पहले Girls के लिए होती थे लेकिन अब ये कोर्स 25 और Girls दोनों करश रखते है ये कोर्स करने के लिए Age जो है वो 17-35 साल के Base में होनी चाहिए टोटल GNM कोर्स को करने के लिए 3 साल 6 महिने होते हैं अब आप इस GNM कोर्स में Admission कैसे ले शकते हैं तो इस कोर्स में Admission लेने के लिए कुछ University entrance exam करवाती है और कुछ University बिना entrance exam के 10th प्लस 12th के Marks के अनुशार आपका Admission लेती है कुछ खास entrance exam है जो GNM कोर्स में Admission लेने के लिए दिया जाता है वो entrance exam है AIMS nursing entrance exam, BHU nursing entrance exam, जिपमर nursing entrance exam ये सभी nursing exam देने के बाद आपको एक अच्छे government college मिलेंगे जिसमें आप GNM कोर्स कंप्लेट कर शकते हैं अब top colleges कौन कौन से हैं जो GNM कोर्स को करवाते हैं तो top colleges सार्दा युनिबर्सिटी, Greater Noida, Aligat Muslim University Aligat Noida International University, Gotham, Budnagar, Christian Medical College, Valor Institute of Postgraduate Medical Education and Research, Kolkata ये सभी top colleges हैं जो कि GNM कोर्स को करवाते हैं GNM कोर्स का syllabus क्या होता होगा तो GNM कोर्स का first year syllabus, second year syllabus और third year syllabus तीनों अलग-अलग होते हैं जिसमें first year syllabus में पढ़ने होते हैं Anatomy and Physiology, Microbiology, Psychology, Sociology, Community Health Nause, Health Education and Communication Skills ये सभी first year के syllabus होते हैं और अब हम बात करेंगे GNM कोर्स के फाइदे क्या फाइदे हैं तो इस कोर्स को करने के बाद आप government और private दोनों सेक्टर में जॉब करशकते हैं साथी साथ hospital में जॉब करशकते हैं लोगों की स्वास्त सेबा करशकते हैं बिद्वा, आश्रम, अनात आश्रम इन सभी जगों पे भी जॉब करशकते हैं जब एक बार आप GNM कोर्स कर ले तो आपका जॉब प्रोफेशन होगा staff nurse, home nurse, health visitors, community health worker, home care nurse, nurse educator, ICU nurse, clinical nurse, traveling nurse, इत्यादी के पत पे आप काम करशकते हैं अब last में बताओ कि इसके salary कितनी होती हैं तो इसके salary आपके position पे depend करती है कि आपके position पे हैं और कौन सा काम करते हैं फिर भी एक पता दू, ratio के अनुशार तो इसकी salary 2.5 lakh से लेकर 3.5 lakh पर year रुपीज होती है और अगर आप इसमें पैसे बढ़ते हैं, अगर आप experience हो जाते हो तो आपकी salary 7 से लेकर 8 lakh पर year हो सकती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करे, friend के साथ share करे और channel को subscribe करे तब तक के लिए, thanks for watching and keep studying